आज हम राखी मेकिंग वीडियो बना रहे हैं तो हमें इस तरह की राखी बनानी है क्लियर दिखाती हूँ आपको ओके गाइस तो मैंने सबसे पहले क्या किया है ये दो कार्ट बोड है जो बुक की कवर्स होते हैं ना इस तरह का कवर इस तरह का तो इस तरह की कवर्स है मैंने दो सरकल काटे हैं और उसको चिपका दिया है ग्लू से ये वाली ग्लू है ओके तो उसके बाद मैंने उसके उपर वाइट कलर का पेज हैं पेपर चिपकाया है और उसके बैक साइड में भी चिपका दूंगी सिकनू लगा देती हो पहले फस्ट ली और उसके बाद ये पेपर चिपका देती हो ओके तो इसे अच्छे से मैं चिपका देऊंगी और ये हमें राखी कॉटन की बनानी है जो रूई होती है ना उसकी राखी बनानी है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा ये कॉटन लेना पड़ेगा ये जो ग्लू के हाथ होते है ना तो कॉटन चिपक जाता है हाथ में तो अच्छे से पे लिए अच्छे से हाथ के ग्लू निकाल लेना तो यह cotton जो है उसे ऐसे circle में हमें करना होगा यहां चिपकाने के लिए तो यह देखो अच्छे से circle हो गया इसे हम अच्छी shape देंगे अभी और अब मैं यहां यह ऐसे चिपकाऊंगी तो ऐसे page के उपर यह वाली मैं glue लगा दियू और उसके बाद यह जो cotton है रूई इसे भी अच्छे से चिपकाऊंगी थोड़ी मुश्किल होगी guys क्योंकि यह cotton जो है हाथ को वह चिपकती है और glue के बिना हम राखी बना नहीं पाएंगे तो थोड़ा अच्छे से ध्यान रखना और अगर रूई पर यह जो gum है चिपक गई तो रूई बहुत खराब हो जाएगे आपकी तो यह देखो guys मैंने ऐसे circle राखी का अच्छे से कर लिया है इसके बाद मैंने eyes बनाई हैं हम बनी बना रहे हैं तो ओके यह eyes है इसकी दो eyes है हम एक ही नहीं है और थोड़ी हुई लेंगे हम अभी मुझे इसके कान बनाने हैं इस तरह कान बनाने है इस तरह अभी मैं इसके कान बना रही हूँ यह बिल्कुल सिंपल राकी और इस को ज्यादा hardly यह राकी नहीं है छोटे बच्छी भी इस राकी को आसानी से बना सकते हैं अच्छे से इसके कान बना नेंगे अच्छे से इसको अच्छा शेप देंगे गाइस में ये जो राखी बना रही हुना वो मेरी स्कूल अक्टिविटी के हैं मेरा स्कूल का प्रोजेक्ट ये क्योंकि अभी राखी बहुत मस्दिक आ रही है तो ये स्कूल प्रोजेक्ट है मेरा और ये मुझे स्कूल में सब्मिट करनी है ये राखी सोमवाय के इस मंदे के अच्छे से इसके कान बना रही है ये जो यूटूब चाला ले गाईज वो मेरा मेरे ब्रदर का है और वो ही अभी मेरी वीडियो शूट कर रहा है ये मेरे दो भी कान मेरे नहीं राकी जो में कर रहे हूं मैं उसके में खरकोष की कान मैंने दोनों भी बना दिया है इस भी कान को थोड़ा में अच्छे से शेव देती हैं तो गाइस ये कान ना बना के हो गए तो अब मैं क्या करूंगी ये जो ये सरकल है जिसके मैंने ये कॉटन लगाया है उसके पीछे ऐसे उपर की साइड में ग्लू लगाऊंगी और इसके बाद ये दोनों कान जो है ये गलू है ना यहाँ पैसे चिपकाना पड़े हैं ये देखो गाइस देखा कितनी प्यारी लग रही है और अभी इसके उपर हमें आग भी चिपकाना है और वह चिपकाने के बाद जब हमारे राखी ना पूरी कंप्लीट हो जाएगी तो और भी सुंदर और ब्यूटिफुल देखेगी तो ये हो गया हमारा अब मैं इसके उपर ना ये आखी चिपकाऊंगी यह आखे मैंने कैसे बनाए हैं गाइस वह सिंपल ही मैंने स्केच पर लिया है मैंने तो गाइस अब हम यहां कान चिपकाएंगे इसके ऊसे ओके ये फॉस्ट हो गया अब हम यहां इस छोटे से प्यारे वाले बनी के दुस्ता कान चिपकाएंगे देखो यह होगे दोनों अबना इस तरह की मेरी उन की मैंने उनका तीन धागे लिए उनके और ऐसी उसकी वेनी बना दी पहले यहां एक गाट बांदी और उसके बाद मैंने ऐसी वेनी बनाके दूसरे साइड में गाट बांदी तो अभी क्या करूंगी मैं पीछे के साइड में चाये तो आप यहां पेपर लगा सकते मैंने पहले राकी में ऐसा पेपर लगाया है और नहीं लगाया ना फिर भी कोई बात नहीं तो यह यहां ऐसे मैं राकी अभी स्टप करूंगी अच अब नगाईस यहां यह राकिय अच्छी रहनी चाहिए अच्छे से और वो निकलना नहीं चाहिए इसलिए मैं थोड़ आसा पेपर का पीस कट कर रही हो जिससे राकिय अच्छे से वहां चिपकी रहनी चाहिए तो यहां में थोड़ी ग्लू लगाती हूँ और यह राकिय चिपका दी ओके तो गाईस देखो हमारी सेकेंड राकिय भी तैयार है बनके और अब मैं आपको दोनों भी राकिय दिखाती हूँ मेरे दोनों भी तैसले का देखो गाईस दोनों भी राकिया हूँ दोनों भी राकिया देखो गाईस कितने के जल लग रहे हैं और अभी मेरा यह वीडियो खतम हो गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो चानल को वीडियो को